अकीरा यहाँ पर बाहर खड़ी रहती है और फिर निवेदिता आ जाती हैं और कहती हैं, अकीरा। उसके बाद निवेदिता कहती हैं कि क्या बात है अकीरा, अब तक तुमने सोया नहीं। फिर उसके बाद अकीरा कहने लगती हैं कि घर में जो कुछ भी हो रहा है it's not right. फिर उसके बाद निवेदिता कहती हैं, क्या गलत हो रहा है अकीरा? फिर उसके बाद अकीरा कहती हैं कि देविका देविका ही को ले लीजिए, अब उसकी इस घर में क्या ज़रूरत है, आप हैं, मैं हूँ, शान जी हैं और हम लोग सब मिलकर कृषि का अच्छे से ध्यान रख लेंगे। फिर उसके बाद निवेदिता कहती हैं, अकीरा, देविका का इस घर में रहना बहुत ज़रूरी है। आज तुमने देखा ना जब कृषि को पैनिक अटैक आया था, कृषि को देविका ने ही बचाया। उसके बाद निवेदिता कहती हैं कि जब तक कृषि ठीक नहीं हो जाती देविका यहीं पर रहे। खैर बहुत ज़्यादा रात हो गई है, आप स्ट्रेस मत लीजिए, जस्ट चिल। उसके बाद यहाँ से निवेदिता चली जाती हैं। उसके बाद अकीरा कहने लगती है कि ऐसे सीधा मेरी बात कोई नहीं सुनेगा, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। इससे पहले कि देविका मेरे शान और कृषि के दिल में जगह बनाए, उससे पहले ही मुझे उससे घर घर से बाहर निकालना पड़ेगा। और इधर कृषि बेड पर लेटी रहती है और अपने मम्मा यानी अस्मिता और अपनी फ़ोटो को देखकर कहती रही, प्लीज़ मम्मा आप मेरे पास आ जाओ ना। फिर उसके बाद भी देविका आ जाती हैं उसका ब्रेकफास्ट लेके। जैसे ही आवाज़ सुनती हैं दरवाज़ा का, कृषि तुरंत नाटक कर लेती है और सोने का नाटक करने लगती है। फिर उसके बाद देविका का टेबल पे फिर ब्रेकफास्ट रख देती हैं और देखती हैं कि ऋषि सोती रहती है, तो फिर वहाँ से उसको किस करके वहाँ से जाने लगती हैं। फिर जैसे ही टर्न करती हैं वैसे ही आ, आ, कृषि कहती है कि आ, देविका आंटी। फिर उसके बाद देविका लौट कर आती है और कहती है कृषि। फिर कृषि बोलती है कि क्या आपने कल पापा को खाना खिला दिया था? फिर उसके बाद देविका कहती है हाँ मैंने कल तुम्हारे पापा को खाना खिला दिया था, और हाँ अगर आप उठ ही गई हो तो जल्दी से आप फ्रेश हो जाइए, और मैंने आपके लिए एक सरप्राइज़ बनाया है, आपका बहुत ही फेवरेट ब्रेकफास्ट बनाया मैंने। फिर उसके बाद देविका कहती है ओ my God मैं तो भूल गई हूँ गैस ऑफ करना। फिर इतना बोलकर देविका वहाँ से चली जाती है। फिर उसके बाद कृषि भी कहती है चलो ठीक है मैं भी चल के फ्रेश हो जाती हूँ, और फिर कृषि वहाँ से बाथरूम में चली जाती है। उसके बाद अकीरा कृषि के बेडरूम में आ जाती है और बेड पर अस्मिता और कृषि की फ़ोटो पड़ी रहती है। फिर उसके बाद वो कहने लगती है अकीरा कि अगर मैं इस फ़ोटो को अगर मैं जला दूँ तो इस पूरा शक देविका के ऊपर जाएगा और देविका को इस बाहर इस घर से बाहर जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। फिर देविका उस फ़ोटो में आग लगा देती है और फिर जब कृषि आने लगती है तो तुरंत वो वहाँ से डर जाती है और वो फ़ोटो वहीं बेड के पास फेंक के भाग जाती है। फिर धीरे धीरे करके वो फ़ोटो से धीरे धीरे करके पूरे बेड पर आग लग जाता है और फिर कृषि आती है, अपना फेस वगैरह पानी पोंछती है बेड पर। फिर अचानक से उसकी फ़ोटो पे निगाह पड़ती है जो कि फ़ोटो जलती रहती है और फिर चिल्लाने लगती है, बेड पर चढ़ जाती है और चिल्लाने लगती है, मम्मा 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 करके चिल्लाने लगती है। तो फिर उसके बाद देविका आ जाती है और देखती है तो चारों तरफ आग लगा हुआ है।
फिर देविका उसको बचाने में लगे लगी रहती है। फिर कृषि का निगाह सिर्फ फ़ोटो पे रहता है, बार बार वो फ़ोटो लेने के लिए दौड़ती है, लेकिन वो बेड के ऊपर रहती है और बेड के चारों तरफ आग लगी रहती है। फिर वो देविका की नज़र जाती है कि कृषि फ़ोटो लेना चाहती है, तो फिर देविका वहाँ से फ़ोटो उसकी उसमें से आग निकालती हैं और फिर उसको कृषि को भी वहाँ से उठा के बाहर लेके आ जाती हैं। फिर उसके बाद शान वहाँ पे आ जाते हैं और शान देविका को बचा लेते हैं आग, और फिर निवेदिता भी आ जाती हैं जो कि आग को बुताने में मदद करती हैं। फिर उसके बाद सब लोग वहाँ पर बैठ जाते हैं और कृषि को आ, किस करने लगते हैं और काफ़ी डरे हुए रहते हैं। तो फिर उसके बाद कृषि कहती है, देविका आंटी आप ठीक हो क्या? फिर देविका कहती है हाँ मैं ठीक हूँ। फिर कृषि से शान पूछने लगते हैं, बेटा तुम ठीक हो ना? तो फिर कृषि कहती है हाँ पापा मैं ठीक हूँ, देविका आंटी ने मुझे बचा लिया है, आप देविका आंटी से पूछिए वो ठीक है ना, और आप देखिए उनके हाथ में जख्म लगा हुआ है, जल गई है मुझे बचाते हुए, आप प्लीज़ उनकी मदद करो ना पापा। फिर उसके बाद शान जाते हैं देविका के पास और फिर उसे बाथरूम में लेके जाते हैं और उसके हाथों पे पानी डालते हैं और फिर देविका रोने लगती है और फिर शान पूछते हैं कि बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है क्या? उन्होंने कहा, फिर देविका कहती है कि नहीं, ये ये मेरे आंखों में आंसू पेन की वजह से नहीं, ये आपको देख के आ रहा है कि आप कितने अच्छे इंसान हो। फिर उसके बाद देविका और शान बाहर आ जाते हैं और फिर निवेदिता एक क्रीम लेके आई रहती हैं और फिर शान को कहती हैं, शान बेटा ये देविका के हाथों पे लगा दो। फिर उसके बाद शान उसके हाथों पे वो क्रीम लगाने लगते हैं और फिर फिर उसके बाद निवेदिता कृषि को लेके आ चली आती हैं, कहती हैं बेटा आ, आप मेरे साथ चलो, क्योंकि कृषि को खांसी आती रहती है। और फिर कहते हैं कृषि बेटा आ जाओ, मैं गर्म पानी देके तुम्हें मेडिसिन में तुम्हारी खांसी चली जाएगी। फिर उसके बाद दोनों कृषि और निवेदिता एक गार्डन में जाते हैं और वहाँ पे दोनों बैठे रहते हैं। तो फिर निवेदिता जो होती हैं वो कृषि को कहने लगती हैं कि ये तुम्हारी मम्मा ने देविका आंटी को भेजा है तुम्हारी लाइफ में, और अपने पापा को मना लो, ये देविका आंटी आपके लिए ठीक हैं, अपने पापा को बोल दो कि देविका आंटी से शादी कर लें। फिर उसके बाद कृषि पूछने लगती है वो कैसे? तो फिर निवेदिता कहती हैं कि तुम्हारी मम्मा शकल, हाइट और।